तो अगर हम देखेंगे, हमारे पास में कितने नंबर से हैं? 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 कितने हमारे पास में और नंबर से यहां पे? तो हमारे पास में 4 और नंबर से हैं और 5 इवन नंबर से हैं अब हमें किवान है, the odd digits occupy the even place तो odd digits, even places कौन कौन सी है? So this is second, इसे मैं red कला से मार्क करता हूँ तो second place, fourth place, sixth place and eighth place इन four places पे क्या है हमारे? इन four places पे odd numbers होगे बाकी पे even numbers होगे हैं न? तो in four places पे, ठीक है? इन four places पे हमारे odd numbers को हम कितने ways में rearrange कर सकते हैं? यह भी हमें पता है कि हमारे पास में 3 क्या है? 2 times है and 5 भी क्या है? 2 times है तो यह repeat हो रहे हैं, ठीक है? तो rearrange होने के ways कर जाएंगे 4 factorial upon 2 factorial into 2 factorial यह हमने क्या करा भी? odd वालों को rearrange किया है अब हमें पता है, बची भी 5 position पे क्या होगे? even होगे अब even का भी अगर हम देखेंगे तो हमारे पास में कितने 2 है? 2 2s हैं और 3 8s है हमारे पास में, ओके? तो इसे हम कितने ways में put कर सकते हैं? यहां सब जाएगा हमारे पास में 5 factorial, टोटल 5 है हमारे पास में और rearrange कैसे कर सकते हैं हम इसे? 2 factorial into 3 factorial now यह हमारे क्या जाएगा? simply solution हो जाएगा बस इतने ways में हम इसे rearrange कर सकते हैं अब यह value किसके equal आएगी? 4 factorial upon 2 factorial, 2 factorial यह value है equal to 6 के और 5 factorial upon 2 factorial into 3 factorial है किसके equal है? यह equal है 10 के तो total values हमारे कितने जाएगी? 60 ways में तो कितने हमारे पास number आजाएगे? 9 digit number तो total answer आएगा equal to 60 सबसे पहले हमने क्या करा? हमें given था कि odd numbers even place पहाएगे तो हमने उन even places जो हमारी 4 थी उस पे हमने odd numbers को rearrange कर दिया जन बची भी odd places पे हमने even numbers को rearrange कर दिया